Gujarat Titans आज अपने होम ग्राउंड पर Delhi capitals से मुकाबला करेगी। दोनों टीमों ने इस सीजन अपने अपने आखिरी मैचों में जीत हासिल की है। ऐसे में दोनों टीमें जीत की लय को बरकरार रखने के लिए मैदान पर उतरेंगी। इस मैच के लिए फेवरेट Gujarat Titans को माना जा रहा है। हालाँकि Delhi capitals ने आखिरी बार इसी मैदान पर खेले गए मुकाबले में Gujarat Titans को धूल चटाई थी। IPL 2024 के 32वें मुकाबले में आज Gujarat Titans की टक्कर Delhi capitals से होगी। यह मैच नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में आज शाम साढ़े सात बजे से खेला जाएगा। इस सीजन में दोनों टीमों में अभी तक निरंतरता की कमी देखने को मिली है। दोनों टीमों का अभी तक का प्रदर्शन मिला-जुला रहा है। हालाँकि दोनों टीमों ने अपने पिछले मैचों में जीत दर्ज की है। ऐसे में दोनों टीमों का लक्ष्य इस मुकाबले को जीतकर महत्वपूर्ण दो अंक हासिल करना होगा। मैच से पहले जानिए दोनों टीमों के हेड टू हेड आंकड़े संभावित। दोनों टीमों का इस सीजन में अब तक का प्रदर्शन आईपीएल के मौजूदा सत्रहवें सीजन में दोनों टीमों के अब तक के प्रदर्शन की बात करें तो Gujarat Titans ने अभी तक छह मैच खेले हैं और तीन में जीत हासिल कर वह पॉइंट्स टेबल में छठे स्थान पर है। अपने आखिरी मैच में उसने टेबल टॉपर राजस्थान रॉयल्स को तीन विकेट से हराया था। वहीं छह मैचों में सिर्फ दो जीत और चार हार के साथ Delhi capitals फिलहाल अंक तालिका में नौवें नंबर पर है। कैपिटल्स ने भी अपने आखिरी मैच में लखनऊ सुपर जायंट्स को छह विकेट से पराजित किया था। Gujarat Titans ने इंडियन प्रीमियर लीग 2022 से कैश रीच टूर्नामेंट में आगाज किया था। ऐसे में दोनों टीमों के बीच अभी तक सिर्फ तीन मैच ही खेले गए हैं। इस दौरान गत उप विजेता Gujarat Titans का दबदबा रहा है, जिसने दो बार Delhi capitals को मात दी है। हालाँकि दोनों टीमों के बीच आखिरी बार खेले गए मुकाबले में Delhi capitals को पांच रन से जीत हासिल हुई थी। यह मैच अहमदाबाद में ही खेला गया था। Pitch report Narendra Modi stadium की पिच की बात करें तो यह बल्लेबाजों के मुफीद रहती है। यहां पर हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलते हैं। यहां की पिच काली मिट्टी और लाल मिट्टी दोनों मिट्टी से बनी है। लाल मिट्टी वाली पिच स्पिनर गेंदबाजों के लिए मददगार रहती है। वहीं काली मिट्टी वाली पिच तेज गेंदबाजों को अधिक मदद करती है क्योंकि यह उन्हें उछाल प्रदान करती है। Gujarat Titans की ताकत और कमजोरी पिछले दो सीजन की तरह IPL 2024 में अभी तक Gujarat Titans एकजुट होकर शानदार प्रदर्शन नहीं कर सकी है। गुजरात की कमजोरी धीमी शुरुआत करना है। टॉप ऑन ऑर्डर के बल्लेबाज तेज बैटिंग नहीं करते हैं, जिससे मिडिल ऑन ऑर्डर और पुछल्ले बल्लेबाजों पर दबाव आ जाता है।
वहीं इस टीम की ताकत कप्तान शुभमन गिल के साथ साथ राशिद खान जैसे स्टार ऑलराउंडर हैं, जो कभी भी मैच का रुख बदलने का मादा रखते हैं। गुजरात की एक और ताकत उसकी डेथ गेंदबाजी है। गुजरात ने इस सीजन में अब तक आखिरी पांच ओवरों में केवल नौ पॉइंट बानवे रन प्रति ओवर दिए हैं और दूसरे सबसे अधिक चौदह विकेट हासिल किए हैं। दिल्ली कैपिटल्स की ताकत और कमजोरी। दिल्ली कैपिटल्स की ताकत उसका मजबूत बैटिंग लाइनअप है। टीम को शानदार शुरुआत दिलाने के लिए सलामी बल्लेबाज डेविड वार्नर और पृथ्वी शॉ की जोड़ी है और कप्तान ऋषभ पंत मिडिल ऑर्डर की रीढ़ हैं। हालांकि देखा गया है कि दबाव वाले मैच में दिल्ली की टीम बिखर जाती है। वहीं गेंदबाजी दिल्ली का कमजोर पक्ष है। एनरिक नॉर्टजे अभी तक काफी महंगे साबित हुए हैं, लेकिन खलील अहमद और कुलदीप यादव प्रभावी साबित हुए हैं। गुजरात टाइटंस शुभमन गिल कप्तान, Sai Sudharsan, Vijay Shankar, Abhinav Manohar, Matthew Wade wicketkeeper, Rahul Tewatia, Rashid Khan, Umesh Yadav, Spencer Johnson, Noor Ahmad, Mohit Sharma. Delhi Capitals Prithvi Shaw, David Warner, Shai Hope, Rishabh Pant wicketkeeper कप्तान, Tristan Stubbs, Axar Patel, Jake Fraser McGurk, Kuldeep Yadav, Mukesh Kumar, Ishant Sharma, Khaleel Ahmed.